ताजा तरिन खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और वेल आइकॉन दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें नमस्कार में फिरोज हास में पापा की परी ही हत्यारी निकली जिसने गोद लिया था उसी को चाकू से गोद दी ये कहानी नहीं हकीकत है जिसने भी सुना वो जगजोर उठा आखिर जिसने बेटी को गोद लिया और वही बेटी बाप की हत्यारी निकली पांस दिन पहले माहिम के समुद्र टट पर सूटकेस में एक लास मिली थी पुलिस को जिसको लेकर मुमबई पुलिस काफी हudge तक चानवीन की जिसके बाद एक के बाद एक खुलासे सामने आई और जो भी खुलासा सामने आया वोहर किसी को चौका दिया लेकिन मुम्बई पुलिस ने सूटकेस में भरे लासट की गुथी सुलजा ही ली। एक पापा की लाडली परी ही अपने पापा की हत्यारी निकली। जाज के बार मालूम पड़ा की सूटकेस में सान्ता कुरूज में रहने वाले बनोटो रिबेलो नामक सक्स के लास्थे रिबेलो की हत्या बेटी और बेटी के बॉइफरेंड ने दोनों मिलकर लाठी और चाकू मार कर हत्या कर दी इस हत्या के पिछे पहले तो जानकारी आई एक तो ये वज़ा थी संपती विवाद को लेकर और दूसरी जानकारी सामने आई बेटी और प्रेमी के बीच पिता दरार बन रहे थे और बेटी के प्रेमी से पिता नाराज थे जिसको लेकर गोद ली हुई बेटी और बेटी के प्रेमी दोनों ने मिलकर बेटी के पिता की हत्या कर दी हत्या करने के बाद सौ को कई टुकड़े करके अलग-अलग जगों पर फेक दिया है लेकिन मुंबई क्राइम ब्रांच को एक सूटकेस मिली माहिम समुदर के पास जिसके बाद मुंबई पुलिस गहरी चानवीन की सोसल मीडिया की मदद से टेलर की मदद से तो पूरे मामले का खुलासा हुआ खुलासा होते ही पापा की परी, बेटी और उसकी प्रेमी को गिरफतार कर लिया जहां दोनों ने इस हत्या के पीछे की राज जो हत्या की पीछे राज था उसको कबूल किया हम जानते हैं मुंबई पुलिस ने सूट केस में मिले सौ और उसकी गुथी कैसे सुल्धाई पहले आप सुनिये जो मयत है उसकी उम्र 69 साल है और बेनेट रिबेलो ऐसा उनका नाम है इसमें जब हमने पैरलल इन्वेस्टिकेशन शुरू किया तो उस बैग में हमको जो दो शर्ट मिले उसमें एक टेलर मार्क था और यह टेलर मार्क जिस दुकान से है उस दुकान कुरला इरिया में था तो उसको पहले हमने ढून निकाला उसके मालिक को पुष्टाश करने के बाद उसने लगबग सव ऐसे बिल्बुक हमारे सामने पेश किये जिसमें कोई भी कपड़ा सीलाता है तो उसका जो कपड़े का सैंपल है उसको पेश्ट करके उसको स्टैपल करके उरखते हैं तो आईसे बिलुक हमारे सामने आने के बाद ये जो शर्ट हमको सुटकेस में मिला था। उसके साथ मैच करने की मैच करने का प्रायाव ideal सामने किए तो एक आयूप नाम का जो लड़का है उसको हमने ढूंड निकाला लेकिन आयुप का जो शर्ट है वो उसके घर में तो वह possibility जो है वहाँ पर eliminate हो गई जब हम और आगे गए तो एक और एक record हमको मिला जिसमें उस bill book पर Bennett ICSM का नाम लिखा था लेकिन उसका address, उसका contact number कुछ भी उसमें मवजूद नहीं था तो आगे जाके हमने social media की इसमें मदद ली और facebook पे इसी नाम से कोई account register है किया इसकी जानकारी लेने के बाद हमको Bennett Tribelo नाम से एक account facebook पे मिला उस account से हमको तीन बाते मिली पहले तो उसने जो post facebook पे दी थी उसमें उसका एक signature भी था वो signature और टेलर के दुकान में बिल बुक पे जो signature था वो वहाँ पर match हो गया दूसरी बात facebook के उपर उसका एक photo था फोटो में उसने sweater पहना था और same वही sweater उस back से उस suitcase में हमको मिला था और तीसरी एक बात बहुत important हमको यह मिली कि उस आदमी का पूरा नाम उसका contact number और उसका address हमको उस record से मिल गया तो इस address पे जाके फिर हमारी police ने उसकी और जानकारी जुटाने के बाद यह पता चला कि यह बेनेट रिबेलो ही है यह यहाँ पर वाकुला एरिया में रहता है भी जानकरी मिलने के बाद फिर उस लड़की को हमने ढूंड निकाला हमने यह पाया कि यह गर्ल का एक 16 साल का और एक boyfriend भी है और वो भी उस एरिया में या उस घर में कभी-कभी आता है यह भी जानकरी हमको मिली तो हमने दोनों को हिरासत में ले लिया और interrogation के दवरान उन्होंने इस जो घटना है उसकी पूरी जानकरी हमको दी यह लड़की का जो boyfriend है इनका affair उस जो मयद है उसको पसंद नहीं था उसका इनके affair को विरोत था साथी साथ लड़की के मुताबिक उसका कुछ sexual exploitation भी मयद से हो रहा था तो इसी से तंग आके दोनोंने मिलके उसको लाठी और चक्पु से मार कर उसकी हत्या की तो आपने सुना पास दिन के अंदर मुंबई पुलिस ने हत्या की गुठी सुलजाई और अभी body के कुछ parts अलग अलग जगहों पर रिक्से की मदद से फेका गया था पुलिस उसकी चान बीन कर रही है कितना भयानक ये घटना गोध ली बेटी और उसके प्रेमी ने दोनो ने मिलकर हत्या कर दी और लास को ठिकाने लगाने में कोई कसर नहीं छोड़ी बाप की सिर्फ इतनी गलती थी बेटी के प्रेमी से नराज थे और इस नराजगी का सबक पापा को मौत की सजा दिया और दोनों उसी घर में रहने लगे लेकिन मुंबई पुलिस इस भयानक हत के आरूपी को गिरफतार कर लिया अब मृत को कि बेटी और बेटी की प्रेमी दोनों मुंबई पुलिस के कब्जे में है उनसे बाकी सिकी पूश ताच की जा रही है आखिर दोनों ने मिलकर और पर जो बॉड़ी पाप थी जो पृत की जो पीटा की वो कहां पर फेका है इ इसी के साथ समाज राजनीती से जुड़ी होई खबरों को देखने के लिए देखते रहें प्रहार टाइम्स.